हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA. अब आप लोग मेरे वीडियोस को Unacademy की लर्निंग ऐप पर भी देख सकते हैं। इस पर आपको मेरे सभी U P T E T C T E T से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस मिल जाएंगे, कोर्सेज मिल जाएंगे। उस पर मैं आपके लिए कोर्सेज लाता रहता हूं, तो इसके लिए आपको मुझे फॉलो करना होगा और नीचे दिए लिंक से जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you दोस्तों। दोस्तों शिक्षक भर्ती परीक्षा दो हज़ार उन्नीस की जो एग्जाम डेट फाइनल कर दी गई है छः जनवरी में आपको पहले से ही इसी डेट के हिसाब से तैयारी करवा रहा था, एक एक चीज़ पढ़ा रहा था। तो दोस्तों इसी सीरीज में आज हम लोग डिस्कस करेंगे जीवन कौशल के कुछ IMPORTANT QUESTIONS. ये जीवन कौशल का एक प्रैक्टिस सेट है जिसके अंदर हम लोग तीस IMPORTANT QUESTIONS को डिस्कस करेंगे। सभी बहुविकल्पी क्वेश्चन है और दोस्तों इन क्वेश्चंस को रट लीजिएगा, एक एक क्वेश्चन को समझते रहिएगा और एक एक क्वेश्चन का आंसर जिस प्रकार मैं दे रहा हूँ देखते रहिएगा, क्योंकि इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको पेपर में मिलेंगे और आप लोग यदि अभी अच्छे से समझते रहेंगे तो आपको बाद में प्रॉब्लम नहीं होगी, आप लोग अच्छे से उसकी तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, उसके पास में लगे हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहे। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, एक शिक्षक के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है? कक्षा में अनुशासन बनाए रखना, कक्षा में समयानुवर्ती होना, विद्यार्थियों की कठिनाइयों को दूर करना या फिर एक सुवक्ता होना। तो दोस्तों जो शिक्षक के लिए सबसे महत्वपूर्ण होता है वो क्या होता है? शिक्षक का कार्य होता है सुगमकर्ता का, यानी कि वो शिक्षार्थियों की कठिनाइयों को दूर कर सके। तो सबसे महत्वपूर्ण कार्य पूछा गया तो आप लोग सी नंबर ऑप्शन पर टिक करेंगे कि विद्यार्थियों की कठिनाइयों को दूर करना, उसे जो प्रॉब्लम हो रही है, समस्याएं हो रही हैं, उनका निवारण करना, यही एक शिक्षक का महत्वपूर्ण और सबसे प्रमुख कार्य होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एक शिक्षक विद्यार्थियों में सामाजिक मूल्यों को विकसित कर सकता है महान व्यक्तियों के बारे में बोलकर, अनुशासन की अनुभूति को विकसित कर, आदर्श रूप में बर्ताव कर या फिर उन्हें अच्छी कहानियां सुनाकर। तो दोस्तों एक शिक्षक जो सामाजिक मूल्यों के बारे में विकसित कर सकता है, उनके अंदर जो सामाजिक मूल्य विकसित करेगा वो किस प्रकार से करेगा? जब वो खुद आदर्श रूप से व्यवहार करेगा, आदर्श रूप अपना आदर्श बर्ताव करेगा, तभी शिक्षार्थियों के अंदर उसके सामाजिक मूल्यों का विकास होगा और वो शिक्षक से सीखेगा। तो उसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। मानवीय मूल्यों जो प्रकृति में सार्वत्रिक हैं के विकास का अर्थ है मतारोपण, अंगीकरण, अनुकरण या फिर अभिव्यक्ति। तो दोस्तों मानवीय मूल्य क्या होते हैं? जो मानव के अंदर निहित मूल्य होते हैं, यानी कि जो उसकी नैतिक सामाजिक भूमिका होती है, यानी कि जिस प्रकार से वो बिहेव करता है, आचरण उसका जो होता है वो मानवीय मूल्यों के अंतर्गत आता है। तो जो प्रकृति में सार्वत्रिक है का विकास का अर्थ है, तो उसके विकास का क्या अर्थ है दोस्तों? जो सार्वत्रिक होता है और मानवीय मूल्य है तो ये अंगीकरण किया जाएगा, इसका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा बिल्कुल। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। व्यावसायिक आचरण एवं नीति को प्रेरित करने वाला कारक है अनुशासन, धीरता, ईमानदारी या फिर ये सभी। तो दोस्तों व्यावसायिक आचरण और नीति को जो प्रेरित करेगा, यानी कि जब आप लोग कोई औपचारिक बातचीत करते हैं या व्यावसायिक नीति अपनाते हैं तो उसके अंतर्गत जो आप व्यवहार करते हैं, आचरण करते हैं, वो किस प्रकार का कारक होता है, किस प्रकार से करते हैं। तो ये देखिए अनुशासन भी इसके अंतर्गत आवश्यक होता है। व्यावसायिक आचरण यानी कि व्यावसायिक व्यवहार जब आप लोग करेंगे तो इसके अंतर्गत अनुशासन आवश्यक होता है। धीरता यानी कि आपके अंतर्गत आपके अंदर धीरज होना चाहिए, आप लोग आपको बिल्कुल भी एक्साइटेड नहीं होना चाहिए। तीसरा होता है ईमानदारी। तो ये तीनों चीज़ें आवश्यक होती हैं, इसका आप लोग डी नंबर ऑप्शन सही कर देंगे ये सभी। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस प्रावधान द्वारा अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया? अस्पृश्यता का मतलब होता है छुआछूत, भेदभाव, ऊंच नीच, ये सब चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं। तो इसका उन्मूलन किया गया, उन्मूलन का मतलब होता है उखाड़ फेंकना, हटा देना। तो अस्पृश्यता को किस संविधान के किस अनुच्छेद के अंदर किया गया? अनुच्छेद चौदह में, अनुच्छेद इक्कीस में, अनुच्छेद सत्रह में या फिर अनुच्छेद उन्नीस में। तो दोस्तों अस्पृश्यता के बारे में अनुच्छेद सत्रह के बारे में बताया गया, इसका आपका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। देख लीजिए और आंसर देते रहिए। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? तो दोस्तों इनमें आपको इसमें आपको बताना कि कौन सा संविधान की उद्देशिका में शब्द नहीं है। समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, प्रभुता संपन्न या फिर लोक कल्याण। तो जल्दी से अपना आंसर दीजिए दोस्तों, बताइए कौन सा नहीं दिया गया। तो इसका डी नंबर ऑप्शन जो है लोक कल्याण, ये संविधान की उद्देशिका में नहीं दिया गया, बल्कि समाजवादी, पंथ निरपेक्ष यानी कि धर्म निरपेक्ष और प्रभुता संपन्न, ये तीनों इसमें दिए गए हैं। तो दोस्तों लोक कल्याण का कहीं शब्द नहीं लिया गया। इसके अलावा समाजवाद जो है, पंथ निरपेक्षता यानी कि धर्म निरपेक्षता और लोकतांत्रिक प्रभुता संपन्न जो है, ये संविधान की उद्देशिका में दिए गए हैं। अब दोस्तों इसका अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। इसके पहले दोस्तों इसमें जो अन्य अनुच्छेद हैं इस पर हम लोग चर्चा कर लेते हैं, एक बार बात कर लेते हैं। तो अनुच्छेद चौदह जो है ये विधि के समक्ष समता के अधिकार से संबंधित है। इसके बाद अनुच्छेद उन्नीस जो है ये स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित है और अनुच्छेद इक्कीस जो है ये प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण से संबंधित है। तो अनुच्छेद लगभग जो चौदह से लेकर के बत्तीस तक अनुच्छेद होते हैं, ये जो मूल अधिकार बताए गए हैं इन पर आधारित हैं। ये चीज़ आप लोग याद रखिए, ये आपसे पूछे जा सकते हैं। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन, ये आपको एक बहुत बड़ा सा सेंटेंस दिया गया है और आपको अंत में बताना होगा कि किसके द्वारा दिया गया है। तो है, दंड एक बुरी वस्तु है, इस उसकी अवहेलना भी की जानी चाहिए, परंतु जिस प्रकार सर्जन का चाकू शरीर के सड़ाव को दूर करने के लिए आवश्यक है, उसी भांति मानव की दुर्बलताओं को दूर करने के लिए दंड भी आवश्यक है। अतः जिस प्रकार राज्य एक आवश्यक बुराई है, उसी भांति दंड भी एक आवश्यक बुराई है जिसको हमें अपनाना पड़ता है। किसका कथन है? पी रेन का, एडम स्मिथ का, महात्मा गांधी का या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सेवन नंबर क्वेश्चन का आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ये कथन पी रेन का है और ये दोबारा एक बार कथन आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा, बड़ा सा कथन है और इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि बड़े कथन जो होते हैं इनमें आप लोगों को देखकर ही डर लग जाता है, इसी वजह से ऐसे कथन पूछे जाते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एक शिक्षक को साधन संपन्न होना चाहिए, इसका अर्थ क्या है? शिक्षक से कहा गया कि साधन संपन्न, तो इसका अर्थ पूछा गया क्या होगा?
उसके पास पर्याप्त धन संपदा होनी चाहिए ताकि उसे शिक्षण देने की ज़रूरत ना पड़े। उनका अधिकारियों के उच्च स्तर में संपर्क होना चाहिए। उनको अपने अभ्यर्थियों की समस्याओं को हल करने का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए या फिर विद्यार्थियों के बीच उनकी प्रसिद्धि होनी चाहिए। तो दोस्तों इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। साधन संपन्न का मतलब होता है उनको अपने विद्यार्थियों की समस्याओं को हल करने का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए। तो दोस्तों अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, परामर्श पारस्परिक रूप में सीखने की प्रक्रिया है, यह परिभाषा किसकी है? विली एंड एंड्रू की, रूथ स्ट्रेंग की, रॉबिन्सन की या फिर कॉल्स रोजर्स की। तो दोस्तों इसका बी नंबर ऑप्शन सही होगा, रूथ स्ट्रेंग की यह परिभाषा है जिन्होंने कहा है परामर्श पारस्परिक रूप में सीखने की प्रक्रिया है। बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब दोस्तों बढ़ते हैं टेन नंबर क्वेश्चन पर। किसी कक्षा में शिक्षक की भूमिका है समय सारिणी का कठोरता से पालन करना और पाठ्यक्रम से बंधे रहना, सीखने की विश्वसनीय स्थितियां जुटाना और शिक्षार्थियों को की सुविधा देना, अपने ज्ञान से शिक्षार्थियों को परिपूर्ण करना और उन्हें परीक्षा के लिए तैयार करना, सीधे तरीके से ज्ञान पहुंचाना और शिक्षार्थियों को सही उत्तरों के लिए तैयार करना। तो दोस्तों एक शिक्षक के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण भूमिका होगी वो छात्र को स्वतंत्र रूप से सोचने और चिंतन करने की सुविधा देगा और उन्हें ऐसी स्थितियां बताएगा जिसमें वो लोग इस प्रकार के कार्य आसानी से कर सकें। तो बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बाकी तीनों भी सही है, लेकिन जो बी नंबर ऑप्शन दिया गया मुख्य शिक्षक की जो भूमिका होती है वो यही वाली होती है। और दूसरी चीज़ इसमें दिया गया स्वतंत्र चिंतन, कभी भी शिक्षक छात्र को अपने अनुसार नहीं चला सकता, ना ही उसको बांध सकता है। छात्र हमेशा अपने अनुसार कार्य करेगा और अपने अनुसार ही चीज़ों को सीखेगा। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, डंसमूर के अनुसार परामर्श का उद्देश्य है छात्रों में समस्या का समाधान की योग्यता प्रदान करना, मूल्यों का विकास करना, नैतिकता का विकास करना या उपर्युक्त सभी। तो दोस्तों डंसमूर ने परामर्श का उद्देश्य बताया है, इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। छात्रों में समस्या का समाधान करने की योग्यता प्रदान करना ही परामर्श का उद्देश्य होता है, तो ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद अगला है, रॉबर्ट्स के अनुसार परामर्श का उद्देश्य है शैक्षिक समस्याओं के समाधान में सहायता करना, व्यावसायिक समस्याओं के समाधान में सहायता करना, व्यक्तिगत समस्याओं के समाधान में सहायता करना या फिर उपर्युक्त। तो दोस्तों परामर्श का जो उद्देश्य है ती, तीनों ही इसके उद्देश्य हैं जो कि रॉबर्ट्स ने बनाए हैं, तो इसका फोर्थ नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। सलमा एक प्रारंभिक विद्यालय में शिक्षिका है जिन्हें बच्चों को सिखाना बहुत अच्छा लगता है, इसलिए वे शिक्षण के लिए तरह तरह के संसाधनों का कक्षा में रोचक प्रयोग करती हैं। सलमा खाली स्थान अभिप्रेरित हैं, बाह्य रूप से, आंतरिक रूप से, सक्रिय रूप से या फिर सामूहिक रूप से। तो दोस्तों सलमा जो प्राथमिक विद्यालय में शिक्षिका हैं वो अपने द्वारा अलग अलग विधियों का प्रयोग करती हैं और कक्षा में रोचक बनाती हैं। तो ये दोस्तों आंतरिक रूप से प्रेरित हैं, इसका आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। कक्षा आठ या नौ के बच्चे सामान्यतः निम्नलिखित में से किस अवस्था में होते हैं? बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था या फिर वयस्कावस्था। तो दोस्तों जो आठ या नौ में बच्चे पढ़ते हैं वो आप लोग खुद सोचिए, छः से चौदह वर्ष के बच्चों को कहा गया था क्लास आठ तक की पढ़ाई पूरी कर लें, तो जो क्लास आठ में बच्चा होगा तो मिनिमम चौदह साल का तो हो ही जाएगा, और जब बच्चा चौदह साल का हो जाएगा तो वो किशोरावस्था के अंतर्गत आता है। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्तंभ लर्निंग the treasure within नामक रिपोर्ट में वर्णित नहीं है? Learning to know, learning to be, learning to do या फिर लर्निंग टू एडजस्ट। दोस्तों ये इंग्लिश में भी इधर लिखा गया है तो आप लोग पढ़ सकते हैं चारों का मतलब क्या है। तो दोस्तों इसमें आपको ये बताना कौन सा इसके स्तंभ में सम्मिलित नहीं है। तो इसका दोस्तों डी नंबर ऑप्शन है लर्निंग टू एडजस्ट, यही वाला जो है ये इसमें सम्मिलित नहीं है। डी नंबर ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। अब बढ़ते हैं अगले सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन पर। दोस्तों इन क्वेश्चन को एक एक करके समझते जरूर रहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और परामर्श हो गया, प्रेरणा हो गया, इसके अलावा जो जीवन कौशल के अन्य टॉपिक हैं उन सभी को हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे और इसी प्रकार के एक एक करके आपके प्रैक्टिस सेट डेली आते रहेंगे। इनके लिए दोस्तों देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि सभी के नोटिफिकेशन समय पर मिलते रहें आपको। अब अगला क्वेश्चन है, शिक्षकों को यह सलाह दी जाती है कि वे अपने शिक्षार्थियों को सामूहिक गतिविधियों में शामिल करें क्योंकि सीखने को सुगम बनाने के अतिरिक्त ये खाली स्थान में भी सहायता करती है। दुश्चिंता में, समाजीकरण में, मूल्य द्वंद्व में या फिर आक्रामकता में। तो दोस्तों इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, दुश्चिंता में सहायता करती है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसीलिए कहा जाता है कि शिक्षार्थियों को सामूहिक गतिविधियों में शामिल करना और सीखने को सुगम बनाना, गलत थॉट्स आ जाते हैं उनके अंदर, ये आने लगता है कि हम कार्य नहीं कर सकते, ये सामूहिक कार्य से दूर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, शांति की स्थापना के लिए किस मूल्य की आवश्यकता होती है? संवैधानिक मूल्यों की, मानवीय मूल्यों की, नैतिक मूल्यों की या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों शांति की स्थापना के लिए जो सबसे ज़्यादा आवश्यक होता है वो संवैधानिक मूल्यों की आवश्यकता होती है और संवैधानिक मूल्यों के बिना आप शांति स्थापित नहीं कर सकते। ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, संविधान में कुल कितने मूल अधिकार हैं? छः, सात, आठ या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों संविधान में मूल अधिकार कितने बताएंगे? बहुत ही IMPORTANT QUESTION है, पूछा जा सकता है जीवन कौशल के अंतर्गत। तो इसका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, छह मूल अधिकार बताए गए हैं संविधान में। और दोस्तों एक एक क्वेश्चन का आंसर जरूर देते रहिए, मैं आपको एक से दो सेकंड का समय देता दे देता हूं, इसीलिए मैं ऑप्शन पढ़ देता हूं कि इतनी देर में आप लोग अपना आंसर जरूर बता दें। तो दोस्तों अब आज का आपका क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो ये आपका क्वेश्चन है कि मूल कर्तव्य कितने बताए गए हैं संविधान के अंतर्गत, मूल कर्तव्य कितने हैं, इसका आंसर जरूर दे दें। अधिक से अधिक संख्या में अपने आंसर बताते रहें और बताएं कितने मूल कर्तव्य बताए गए। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोनों में कंफ्यूजन बहुत हो जाता है। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पुरस्कार का उद्देश्य है चरित्र निर्माण, अनुशासन का निर्माण करना, रुचि का निर्माण करना या फिर उपर्युक्त सभी। तो दोस्तों पुरस्कार का मेन उद्देश्य क्या होता है? देखिए चरित्र का निर्माण करना, अनुशासन का निर्माण करना और रुचि का निर्माण करना, सभी इसके उद्देश्य होते हैं। तो दोस्तों इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में निम्न में से किसे सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानना चाहिए? धैर्य और दृढ़ता, शिक्षण पद्धतियों और विषयों के ज्ञान की दक्षता, अति मानक भाषा में पढ़ाने की दक्षता या फिर पढ़ाने की उत्सुकता। तो दोस्तों इसमें जो बी नंबर ऑप्शन दिया गया है कि शिक्षण पद्धतियों और विषयों के ज्ञान की दक्षता सबसे अधिक पढ़ाने के लिए यही आवश्यक होता है, क्योंकि यदि आप लोग धैर्य और दृढ़ता रखेंगे और शिक्षण पद्धतियां नहीं मालूम होंगी तो आप लोग कुछ पढ़ा तो नहीं सकते हैं ना। और शिक्षक के लिए सबसे ज़्यादा आवश्यक जो होता है वो ज्ञान होना बहुत आवश्यक होता है। इसके बाद धैर्य और दृढ़ता भी आवश्यक होती है, पढ़ाने की उत्सुकता भी आवश्यक होती है, लेकिन जो सबसे मेन पॉइंट होगा वो बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अपने आंसर मिलाते रहिए, देखिए कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं। अब बढ़ते हैं ट्वेंटी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पर। हिंदी विषय में उपचारात्मक शिक्षण में उच्चारण में सुधार के लिए प्रयोग करना चाहिए अभ्यास, पुनरावृत्ति, ए एवं बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों उपचारात्मक शिक्षण क्यों किया जाता है? जब कोई चीज़ अशुद्धि की जाती है, अशुद्धि का पता लग जाता है तो उसे दूर करने के लिए किया जाता है। तो अशुद्धियों को या इनको दूर कैसे किया जाएगा? अभ्यास के माध्यम से और पुनरावृत्ति के माध्यम से। तो सी नंबर ऑप्शन जो दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा। देख लीजिए, समझ लीजिए और आंसर जरूर देते रहिए। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य उपचारात्मक शिक्षण को प्रभावी बनाने से संबंधित है? संप्रेषण, पृष्ठपोषण, तकनीकी का प्रयोग या फिर ये सभी। तो दोस्तों उपचारात्मक शिक्षण जो प्रभावी बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है, संप्रेषण की आवश्यकता होती है, कम्युनिकेशन जो कहा जाता है। इसका पृष्ठ पोषण यानी कि जमीनी तौर पर पोषण करना यानी कि समझाना, ये भी आवश्यक है। अगला है तकनीकी का प्रयोग यानी कि टेक्नोलॉजी, नई नई चीज़ों का प्रयोग करना, उनके माध्यम से बच्चों को प्रभावी तरीके से पढ़ाना। तो तीनों सही दिए गए यानी कि डी नंबर ऑप्शन सही कर देंगे आप लोग ये सभी, क्योंकि तीनों बिल्कुल सही चीज़ बताई गई हैं। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, संस्कृतिकरण के समाजशास्त्री सिद्धांत के प्रतिपादक कौन हैं? दोस्तों ये भी IMPORTANT QUESTION है, बताइए जल्दी से। योगेंद्र सिंह, एम एन श्रीनिवास, राधाकृष्णन या फिर इस्माइल दुर्खिम। तो दोस्तों इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, एम एस श्रीनिवासन जो हैं ये इस सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन है, एक विद्यालय में शिक्षा की गुणवत्ता का अति महत्वपूर्ण सूचक है विद्यालय की बुनियादी सुविधा, शिक्षण अधिगम सामग्री, विद्यार्थियों का उपलब्ध स्तर या फिर कक्षा व्यवस्था। तो दोस्तों इसके लिए जो सबसे महत्वपूर्ण होगा वो क्या होगा? तो दोस्तों इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही है, शिक्षण अधिगम सामग्री जो होती है इनका प्रयोग करना बहुत ही आवश्यक होता है। यदि आपको शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ाना है, शिक्षा को रोचक बनाना है, मनोरंजक बनाना है, तो सबसे ज़्यादा आवश्यक जो होता है शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग करना आवश्यक होता है। ये क्वेश्चन ctet में बहुत पूछा जाता है कि किन सामग्रियों का प्रयोग करके आप शिक्षण को रोचक, मनोरंजक और प्रभावी बना सकते हैं। तो ये दोस्तों शिक्षण अधिगम सामग्रियाँ होती हैं, इन्हें टी एल एम कहा जाता है, टीचिंग लर्निंग मटेरियल। तो इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बाकी चीजें इसके बाद में आती हैं। टी एल एम सबसे ज्यादा आवश्यक होता है शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए।
अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, रुथ स्ट्रेंग के अनुसार परामर्श का उद्देश्य है आत्म परिचय, आत्मबोध, ए एवं बी दोनों, या फिर आत्म प्रकाशन। तो दोस्तों रुथ स्ट्रेंग का भी ऊपर एक कथन और आया था, इसे भी अच्छे से देख लीजिए। तो इन्होंने क्या उद्देश्य बताया था, इसका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, आत्म परिचय और आत्मबोध, ये दोनों चीज़ें ही आवश्यक हैं, याद कर लीजिए आप लोग। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। इसके पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये आपके ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। एक एक क्वेश्चन को देखते रहिए, आंसर देते रहिए। इसका दोस्तों बताइएगा आपको वीडियो पसंद आ रही है या नहीं आ रही। इसके अलावा अन्य जो टॉपिक आपको चाहिए हो या क्वेश्चन कैसे लगे जरूर बताते रहिए। और दोस्तों मैंने बुक के बारे में आप सभी लोगों को बताया था, काफ़ी लोग बुक के लिए कॉल कर रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैंने आपको एक व्हाट्सएप नंबर दिया था, अपना नाम और डिस्ट्रिक्ट भेज दीजिए, तो उसमें हम आपको बता देंगे पूरी प्रोसेस क्या है और इसके बाद आपको स्पेशल ग्रुप से कैसे ऐड किया जाएगा। इस बुक में आपको लगभग सोलह सौ से सत्रह सौ प्रश्न मिलेंगे, जो कि छोटे छोटे इंपॉर्टेंट प्रश्न होंगे और इसी प्रकार के प्रश्न एग्जाम में आने की संभावना है। तो इसलिए यदि आपको चाहिए तो ज़रूर इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं आप लोग और अपनी तैयारी अच्छे से करते रहिए। तो अगला क्वेश्चन है, सी बी एस ई शिक्षार्थियों के लिए व्यक्तिगत गतिविधियों के स्थान पर सामूहिक गतिविधियों की संस्तुति करनी है, ऐसा करने के पीछे विचार हो सकता है। प्रत्येक शिक्षार्थी के स्थान पर समूह में अवलोचन द्वारा शिक्षक के कार्य को सरल बनाने के लिए विद्यालयों के पास उपलब्ध समय को प्रासंगिक बनाना, जबकि उनमें अधिकांश के पास व्यक्तिगत गतिविधियों के लिए पर्याप्त समय नहीं होता है। इसके बाद अगला है गतिविधियों की ढांचागत लागत को कम करना या फिर व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा के प्रति नकारात्मक संवेगात्मक प्रतिक्रियाओं से उबारना जो संपूर्ण अधिगम पर सामान्यीकृत हो सकती है। तो दोस्तों डी नंबर ऑप्शन यही वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, सबसे सूटेबल यही है। एक बार आप लोग क्वेश्चन और पढ़ लीजिए क्योंकि बड़ा क्वेश्चन था तो समझने में प्रॉब्लम हो रही होगी। क्या दिया गया, सी बी एस ई शिक्षार्थियों के लिए व्यक्तिगत गतिविधियों के स्थान पर सामूहिक गतिविधियां क्यों कराई जाती हैं, इसके पीछे क्या महत्व, इसका क्या विचार हो सकता है। तो दोस्तों इसमें दिया गया व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा के प्रति नकारात्मक संवेग प्रतिक्रियाओं से उबरने के लिए, यानी कि जब व्यक्ति बालक अकेले में पढ़ता है तो उसके अंतर्गत नकारात्मक संवेग उत्पन्न होने लगते हैं, जिससे कि वो अधिगम सही से नहीं कर पाता है, तो अधिगम को सामान्यीकृत करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अब अगला क्वेश्चन है, उपलब्धि अभिप्रेरणा है। उपलब्धि अभिप्रेरणा क्या होती है? सफलता व असफलताओं को समान रूप से स्वीकारने की तत्परता, बिना विचारे जल्दबाजी में कार्य करने की प्रवृत्ति, चुनौतीपूर्ण कार्य करने पर डटे रहने की प्रवृत्ति, या फिर इसके बाद असफलता से बचने की प्रवृत्ति। तो दोस्तों जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए। इसका आपका सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, चुनौतीपूर्ण कार्य पर डटे रहने की जो प्रवृत्ति होती है इसे उपलब्धि अभिप्रेरणा कहा जाता है। तो दोस्तों इन्हें अच्छे से याद करते रहे। अब इसका अगला क्वेश्चन है, विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र का यह दृढ़ विश्वास है कि शिक्षार्थियों को स्वतंत्र रूप से तर्कणा नहीं करना चाहिए। बच्चे स्कूल से बाहर क्या सीखते हैं ये अप्रासंगिक है। शिक्षार्थियों के अनुभव और प्रत्यक्ष महत्वपूर्ण होता है।
एक शिक्षक को हमेशा कक्षा कक्ष में अनुदेशन का नेतृत्व करना चाहिए। तो दोस्तों अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन का आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। शिक्षार्थियों के अनुभव और प्रत्यक्ष महत्वपूर्ण होते हैं, यानी कि शिक्षार्थी जो भी अनुभव करते हैं या प्रत्यक्ष रूप से देखते हैं ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, इन्हीं के आधार पर उनके जीवन पर प्रभाव पड़ता है। अब दोस्तों आज का अंतिम क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को और अच्छे से देख लीजिए। इसके बाद हम लोग अन्य टॉपिक को डिस्कस करेंगे, इंग्लिश का, मैथ का भी जल्द ही पोर्शन आपको मिलने लगेगा। थोड़ी प्रॉब्लम की वजह से अभी नहीं दे पा रहे थे, तब तक शिक्षण कौशल, जीवन कौशल, हिंदी, जी के, करंट, इन सभी के पार्ट्स में ला चुका हूं। अगर आपने ना देखे हैं तो सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई शिक्षक भर्ती दो हज़ार उन्नीस नाम से, उसे आप लोग देख सकते हैं, वहां पर सभी एक ही जगह पर आपको पार्ट मिल जाएंगे। तो अब अगला क्वेश्चन है, अभिप्रेरणा के सिद्धांतों के अनुसार एक शिक्षक खाली स्थान के द्वारा सीखने को संवर्धित कर सकता है। संवर्धित का मतलब होता है बढ़ा सकता है। विद्यार्थियों के वास्तविक अपेक्षा रखने में, अपेक्षाओं का एक रूप स्तर रखने में, विद्यार्थियों से किसी प्रकार की अपेक्षा अपेक्षाएं न रखने से, या फिर विद्यार्थियों से बहुत उच्च अपेक्षाएं रखने से। तो दोस्तों इसमें क्या पूछा गया कि एक शिक्षक खाली स्थान के द्वारा सीखने को संवर्धित कर सकता है। तो सीखने को कैसे संवर्धित किया जा सकेगा? जब विद्यार्थी से अच्छी ज़्यादा अपेक्षाएं की जाएंगी तभी तो संवर्धित किया जा सकेगा, बढ़ाया जा सकेगा। तो दोस्तों इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये आपके क्वेश्चन कंप्लीट हो गए जीवन कौशल के। जल्दी हम लोग नेक्स्ट पार्ट लेकर आएंगे। तो दोस्तों इसे शेयर जरूर करते रहिए अधिक से अधिक संख्या में, ताकि सभी लोगों के पास तक ये पहुंचते रहें और इन क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार करते रहिए, याद करते रहिए। बहुत ही IMPORTANT QUESTION है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। Thank you दोस्तों।